हेलो दोस्तो एक बार फिर्ट से आपका स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल फोटोशोप गुरू में कल हमने सिखा बीना किसी प्लग इंज के हम कैसे फोटो का रिटचिंग कर सकते हैं आज हम सिखेंगे स्कीन को स्मूज कैसे किया जाता है फोटोशोप में दोस्तो आज के टोपिक को देखने के बाद आप भी अपने आपको एक अच्छा फोटो एडिटर हो ऐसा फिल करोगे यह मेरा वादा है आपसे दोस्तो तो पहले प्लीज वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिए और हाँ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरू किजिए अभी भी आप मेंसे काफी सारे दोस्त ऐसे हैं जिसने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दीजिए तो चलो शुरू करते हैं आज का हमारा टोपिक How to research your image in Photoshop दोस्तों आपको सबसे पहले एक image open कर लेना है अब इसमें आपको जो basic color correction और touching कर लेना है थोड़ा सा level tool से एक्ज़स्ट करते हैं अब आपको जाना है फिल्टर मेन्यू में अटो टूल बॉक्स और स्कीन फाइनर पर क्लिक करना है जिससे आपके सामने एक ऐसा डायलोग बॉक्स आ जाएगा यहां से प्लस वाले बटन को दबाना है देखिए दोस्त यह पहले ऐसे थी image और अभी ऐसी हो जाएगी है ना कमाल की चीज तो अगर अभी भी किसी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बढ़ दीजिए ताकि ऐसे ही आने वाले वीडियो आपके लिए मैं बनाता रहूं दोस्तो आपको यह जो यहाँ सेटिंग दिख रहा है उसे ऐसे ही रहने देना है अब आपको यहाँ से ओके प्रेस करना है थोड़ा सा टाइम लगेगा और यह हो गया हमारा रिटचिंग दोस्तो आप भी अपनी image ऐसे ही इसे प्लगिंग की मदद से ऐसा ही टचिंग कर सकते हो असा रखता हूँ आपको आज के इस टोपिक से कुछ सिखने मिला होगा तो चलो मिलते हैं आने वाले वीडियो में थेंक यू